हेलो दोस्तों, welcome to my new blog. तो दोस्तों आज मैं बताने वाला हूं, अगर आपके पास मोबाइल नहीं रहेगा तो आप कैसे drone को फ्लाई कर सकते हो। तो देखिए दोस्तों, हमारे पास D J I mini two का drone है और ये हाथ में इसका रिमोट कंट्रोलर है। Bina Mobile Use करे कैसे drone को फ्लाई करते हैं इसके बारे में दिखाने वाला हूं। तो देखिए, पहले तो हम सिंगल टैप करेंगे और थोड़ा होल्ड करके रिमोट कंट्रोलर को ऑन करेंगे। इसके बाद फिर से सिंगल टैप करेंगे और थोड़ा होल्ड करके हमारा ये drone को ऑन करेंगे। हमारा रिमोट कंट्रोलर अभी ऑन हो चुका है और drone भी ऑन हो चुका है। अभी हम इसको फ्लाई करने वाले हैं। तो दोस्तों हमारे पास कोई मोबाइल नहीं है तो आप फन के लिए ये ट्रिक यूज़ कर सकते हो। अगर आपका बच्चा रो रहा है drone उड़ाने के लिए, देखने के लिए, आपके पास मोबाइल नहीं है, ये drone को फ्लाई कर सकते हो। तो आप रिकॉर्डिंग भी कर सकते हो, अगर drone को फ्लाई करते हो रिकॉर्डिंग भी कर सकते हो। लेकिन मैं आपको कैसे फ्लाई कर किया जाता है इसके बारे में आज बताने वाला हूँ। तो देखिए, आपको कंट्रोलर को क्या करना है, ये दोनों कंट्रोलर को आपको ऐसे पकड़ना है और नीचे की ओर खींचना है, देखिए, और छोड़ देना है। जैसे ही हमने छोड़ दिया नीचे करके, देखिए हमारा drone अभी ऑन हो ऑन हो गया है। अभी हम क्या करेंगे, इसको फ्लाई करेंगे। तो देखिए, फ्लाई करने के लिए ये जो कंट्रोलर है इसको ऊपर करना पड़ेगा। देखिए, जैसे ही कंट्रोलर हम ऊपर किया तो ऊपर जा गया और नीचे करेंगे तो नीचे आएगा। देखिए, और इसको आगे भेजने के लिए ये इसको ऊपर के ओर करना है और पीछे भेजने के लिए इसको पीछे की ओर करना है। तो देखिए, ऐसे करके आप drone को फ्लाई कर सकते हो और लेफ्ट राइट ऐसे ले सकते हो, ठीक है। और सब जितने भी इसमें सिस्टम दिया गया है सबको सबको आप कंट्रोल में कर सकते हो। देखिए, हमारा कैमरा भी इसको घुमाने के लिए भी आप यूज कर सकते हो। देखिए दोस्तों, हमारा ये drone, देखिए, अगर इसको आगे की ओर लाना है तो हमारा रिमोट कंट्रोलर को आगे करना है, देखिए, और पीछे करना है तो पीछे लेके जाना है। ऐसे आप ऑपरेटिंग कर सकते हो। तो दोस्तों देखिए, यहाँ पर रिमोट में अभी कुछ आ, मोबाइल कनेक्ट नहीं हुआ है। बिना मोबाइल कनेक्ट करके हम drone को फ्लाई कर रहे हैं। अभी देखिए, इसको अगर लैंडिंग कराना है तो आप कैसे लैंडिंग करा सकते हो। तो देखिए, इसको जो कंट्रोलर है इसको नीचे की ओर खींचना है और खींच के रखना है। तो देखिए, हमारा drone नीचे लैंडिंग हो गया। अभी आप सोच लो, सपोज हम रिमोट कंट्रोल ऑन कर लेते हैं। देखिए, ये जो दोनों जो ये दिया गया है इसको हम ऐसे करके रिमोट drone को ऑन कर लेते हैं। देखिए हमारा drone अभी ऑन हो गया है। अभी इसको बंद कर कैसे करना है, अभी तो पंखा घूम रहा है, इसको अगर बंद करना है तो आपको देखिए ये जो रिमोट कंट्रोल है लेफ्ट साइड का, इसको नीचे डाउन करना है। डाउन करने के बाद आपका जो drone है वो ऑफ हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों देखिए, आप फन के लिए ये ट्रिक यूज़ करके आप drone को फ्लाई कर सकते हो। बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ है। कोई बोलता है अगर मोबाइल नहीं होगा तो आप drone फ्लाई नहीं कर सकते हो, ऐसा कोई बात नहीं है। आप मोबाइल नहीं रहेगा फिर भी आप drone को फ्लाई कर सकते हो। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।
Audio Jungle.